सुरिणान के तमाम जन्ता और हमारे वेबसाइट के सभी सुनने वालो अदावर्जों सभी लोग को आज इस साल का नेखरन ट्विंटक डेसमबर हो चुका है नेखरन ट्विंटक डेसमबर इसके लोग तब ये भाईयो बज़नों दो दिन के बाद हम लोग पहुँचेंगे 2021 में हैं 2021 क्या हम लोग के बताएंगे क्या हम लोग के देंगे अभी पता नहीं है लेकि फॉलस खसों ठेट फॉलस खसों ठेट जनताओं के लिए सनेसा भेजा है कि डाम पर सरक पर मत जाईए जब जरूरी नहीं है कुछ की कुछ चीज़ों के लिए खाँ डिस्टराट अली और आसर एक मुझ सब लोग यही बात सोच रहे थे कि इतना बस्मेटिंग सरनाम में फिर से हो चुका है दूसरा खौलब सुरू हो चुका है लेकिन सरकार ने लोग डाओन के करार नहीं दिया तोटल लोग डाओन नहीं दिया और यह त्वेई यानिवारी तक ऐसे रहे गा त्वेई यानिवारी के बाद अगर यह बस्मेटिंग नहीं रुकेगा ता भाईया बहुत गर्वर होने को जा रहा है सब लोग को यही मालू होना चाहिए कि नवा साल पुराना साल लोग घर पर नहीं रहना चाहते हैं लेकिन ये जो आगे पीछे तिम्हें लोग जो खास करके करोना फीरिस तुमारा इंटिजार कर रहा है तो डांपक क्या लेने कि आप जाएंगे क्या करने के लिए आप जाएंगे सरक पर भाईया जी सरकार यही बात कहता है घर के अगवाकाल लोग यही बात कहते हैं कि घर से बाहर मत जाईयो क्या लेने के लिए आप जाते बाहर ना शुरी नाम के जनता ये जो कौफत नहीं खंती शुरी नाम में फैलते जा रहा है लेकि सरकार ने जनता को मौकद दिया है कि घर के अंदर में परिवार के साथ ये पुराना साल हो या नया साल हो इसको आप मना सकते अपने घर के अंदर में बाल बच्चों के साथ इन ओखिस्त जैसे हम आपको बताना चाहूँगा इन ओखिस्त इस दे वेट एट सौंदरे इस तुस्ताउंट इन दे नच्शोनाल आसंबली फरलेंट घ्मां के लेे ये बात हराकर हाऊ इन ओखिस्त इस ते वेट इसोंदरिंग्स तुस्ताउंज इन नच्शनाल एंदंग्स रांश्जी बर्लेंग्स In deze let staat, dat personen die de lockdown overtreden, aan boete opgelegd kunnen krijgen, van ten hoogste SRD 10.000, en 6 maanden Santa Boma. हम है राल करी भईया, इवेट में एक बात लिखा है, कि lockdown जो सरकार ने कायम की है, एक अनून है, कि आप फिर बाहर को निकलता है lockdown के समय, तो सरकार अगर आपको जाम पर पकरेगा, गिरफ्तार करेगा, तो 10.000 तकदार आपको भरना पड़ता है, याने 2, 3, 4, 5, 10.000 तक, और उपर से 6 महिना Santa Boma, अब आप सोचेंगे भईया, कोई के खून नहीं किया है, कोई को हत्या नहीं की है, हम 6 महिना Santa Boma कही से जाब, यही बात है, यही बात है मैं आपको समझा रहे हैं काकी, यैं शु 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 क्या करें के जाते दाम पर, जब सरकाने कान नहीं जाना, कोंच लिए जाएंगे आप? भैयाजय, एक मोटरगारी आउटो बस्तीरदर जौंदर रही बेवैस तेख स्कुतिंग लोकडौन के समय लीफोर्नो वेख एक स्कुतिंग में हालफ अलफ राती को समझेल भईया इतना बात बताया जाता है इतना बात समझाया जाता भईया जे पहले बेतौनेंच खुई को मारी धक्का उकरे बाद में गारी गे उलिट और फिर जाकर स्कुतिंग पर जाकर के धक्का लगा लुहा और रो इचा फीचा छितरा गया जनता ने अवाद सुनी स्कनाल धौर के जो गया है बस बस कीजन निकर करके गारी में से किसी एक उतार क्या होगा या कुछ क्या होगा और उसके बाद में गारी ओहीं छोड़ करके और भाग गया है अब सब लोग याद किया भी तक NDP अर खेरें पकेटन बगएरा बटवा रहे थे उन दिनों में NDP के राज में लोग ने बड़ी शिकायद किये थे छोटे लाल ये छोटे लाल वो छोटे लाल ये मैं देख रहा हूँ कि फीसर प्रेशिजेंट रोनी ब्रिल से क्या कहता है एक भूसाके में छोटेल ब्रुटेजेंट कैका भाईयदी बुलेट जनता शिकायत करते हैं जनता आवाज उठाया है Рोनी ब्रेशवेक कहता है Critic critique कि फोर्शेटर रोनी ब्रेशवेक फिर्मा बेच छटेलाउ से रुजगार करता है ब्रेशवेक कहता है मैंनी छटेलाउ फर कोफ खूद कोफ एक कोग वार्खुद कोग इस जैड़ फिसर प्रेसिदेंट एक पर्ष कॉंफरेंसी सो मुहार को आप समझगे भाईया जे बुरहें से कहा जे सस्ताम बेचे वहिं की लब और छुटे लाल सस्ताम बेचे तो मा की निला छुटे लाल एक अंदर नेमर है और सस्ता में सौदा बेचे थे उन्हें बरकाश उनका बरकाशी परमारक है बहुत से सौदा उनके है सस्ता है बरुटे कहिता है तो उन्हां हम खरीगते हैं और हम कोई के कोमेंटार नहीं सुनना चाहते हैं अगर छुटे लाल को रुट है तो परकुरे खी नराल उसको देखेंगे वो हमारा काम नहीं है वो पेशे के काम है छुटे लाल के साथ बरुटे कहता है एदूर जाके दे छुटे लाल पेल टाइट कैस्टिवहार के दिनों में ये दो दिन कैस्टिवहार होता है 25 तारी का 26 तारी को लोकडाउन के समय का की पुलिशी 411 लोग को गिरफ्तार किया है डाम पर 411 लोग 411 लोगडाउन ओफर ट्रेजर्स इस सभी का पुलिशी विरोग को पकर-पकर करके ले गया लोग ने इसे ग्रूप में एनन सेइफन तक फ्रावन जो थी एनन सेइफन तक फ्रावन औरते हैं अब तो जाने जबहिया मर्दों अकेल ही दाप नहीं निकलता है औरतों को ले करके कभी-कभी नचनिया लोग जाते बाहर कभी-कभी कोई अच्छे लोग जाते बाहर लेकिन केर्श के तीवार के समय सरकार के मीनाही पर भी 411 लोग गिरफ्तार हुआ है अब हम चल रहे हैं दूर कहा हां जाते हैं जब रोनी ब्रुन्ष्वेक के बिटिया नेजलांसे सुरिना में पहुंची है रोनी ब्रुन्ष्वेक के बिटिया नेजलांसे सुरिना में आई है फिसर प्रेइसिदेंट रॉनी ब्रेंश्वे का बिटिया नेजलान से जो भी हाँ पर पहुंची सांदरेई पर तो कुविद नेख़ती प्रोटोकॉलन और रेखल्स जो हर एक पाशासीज के लिए होता है लेख्थाफंसेंदरेइपर ये प्रोटोकॉल के दिवारा रॉनी ब्रेंश्वे का बेटी एलपोर्स बाहर ये जिससरा से कंट्रोल के साथ आना चाहिए ये दिगा कंट्रोल से बाहर आई है शुलालस्तन उसे सवाल करता है रोनी बरेश्वेक से कि क्या बात है रोनी तो अब इडिया इसा एक को प्रोटकॉल प्रोटकॉल रीखस ना उनके लिए थे और वो बाहर आकर के और अपने घर को चल गई है या कहा गई है प्यारे जंता रोनी बरेश्वेक कहते एक खानी तरया खेर और फ्राखन भी बदूव सेंग उम मैई पर्शूलक आंट फालन बले कि हम आप लोग के सवाल पर आंट उप नहीं देंगे क्योंकि आप लोग मुझ पर इजाम लगाते हैं मुझ पर हमला कर रहे हैं य गता रहे हम् मैं फ्राःत हम थाज़खर ऱ लुख कर लोग के आं इवाल पर पर बंट के सवाल जहनननननन आक निलाव्रत है मैं नो आक्सी में लाव लाव सामी में मांग। बिगार गे रौनी बिदेश्वेक। बिगार गे काकी। पैस्ट कॉंफरेंसी में रौनी बिदेश्वेक। लोगों से माफी बाग लिया कि देखो भईयाजी। नो आक्सी में लाव लाव सानी में मांग। अईसे न बोलो याओ तनी चटक पटक के बोले होई तो काकी। तो देखो देश्वा में तरा तरा के चीज होता है। और तरा तरा के चीज हम जनता के सामने भीज रहा हूं। देखो भाई जे आगे हम कुछ दो कुछ और कहने वाले हूं। देखो। मैं देख रहा हूं के अग बार में आज अठाइस देसेंबर को आफ जो सक्ष्ण। झाफ्श्दू कि लूजगें ओ चीज हो देखेंuates देख्ज़ लूजगेंगेंग देखें Kopfेंटग जей अजनता को देखेंस बी सिरी नाम बीवी एस के सज़श्यों के लिए हम बात करते हैं समझेंगा भाईया एक बिस भाईया कंदाल में घुश गया एक बिस महमद रशीर पीर खान के बगल में जो कंदाल है है डेशर रेट ओफर दे महमद रशीर पीर खान भाईया नीवे खान वेख से आ करके उसमें घुशा प्यारे भाईया ये बस्तियुजर चोग गया था स्प्यूर के पीछे लेकिन जब इनका आख खुला तब ने तो गारी कंदाल में पहुच गया था बुर गया जब आप सूत गए हुए आप सपना देखने लगा मारिकल जैक्शन के सपना है या शकीरा के सपना तो जात हो दी बावे बागोस गे भाईया और या को के निकला वहां से न भगा निकल के वहां से भगा भगा गवगा गुफुस्त गे रिवा में कंदाल में लेकिन वहां से भाग निकला है एक इंस्पेक्टर फां पुलिची क्वाटर वेक के बाद भगा जै जै इंस्पेक्टर फां पुलिची फरकेद अन्दर इंफ्लूट पन आलकोल यह शराप प्ये है थे और यह सिपाई सोचे बाब देहतर है कि क्वाटर वेक अरश्ता के बगाद में खड़ा करके उसमें अराम हम कर ले जब नसा कट जाएंगे तो हम गर जाएंगे एक पर केद इसन ओटो अन्दर कोटर वेक एंफिल इंसलाब प्यारे भाईया एक आदमी बाहर से देखे कि कोई सूतल है गारी के स्टिर के पीछे वो सोचे कि इनके कुछ हो गया है हार्ट मार दे इसे या कुछ गुजर यह मुसीबत में है तो शिपाही को तार किया अब शिपाही आ करके उनका फिलम बनाया है फिल दे जा करके जेल में डाल दिया जेल के अंदर में भी फिलम बना यह आदमी बड़ी नराज हुआ यह सिपाही और कहा देखो बाहर तो कोई बाहर के आदमी बनाया होगा फिलम लेकिन जेल के अंदर में सिपाही जा सकता है तो वहां सिपाही बनाया है दो फिलम है अब यह इंस्पेक्टर अपना काम के शुरू कर दिया फिर से लेकिन ये मुकदमा चलाने वाला है वो इंस्पेक्टेर जो इनका फोटो बनाया है जेल के अंदर में अल्दों तक पहुँचाया है हम और हम काते हैं बताई काकी है ऐसन ऐसन मुसीबत है दुनिया में एक नौजवान बच्ची औरत का लाश मिला है प्यारे प्यारी लोग लेक फ़ान आख त्रोफन ब्रुकात वेख जैस्तरात फ़ान बोम वेख ये एक कंडाव के बगल में ये लाश पढ़ा था ये जोजवान बच्ची पता नहीं कि कैसे इनका हत्या हुई है कैसे इनका मौट हुई है लेकिन लाश ज़्यादा बिगर चुकी थी भाई जी सिपाही ने बच्ची नाख में लिया है अब उन्हों सुख होगा कि ये बच्ची का मौट कैसे हुई है अजिक अनिक प्रकार की ये बात है भाई जी अभी देखो वेल खदाक सेई वेख में जब सरकार ने कहा ये गाना बजाना ये सब चीज बन करके रखना तो वेल खदाक सेई वेख में का की एक आदमी ने बड़ी जोर से मिसी बजा रहा है आसपास के जंता को तकलीब देने लगा वो सब सीपाही को तार किया सीपाही हुआ जा करके उन्हें धंकी देता कि भाई आप बन करो यह इसे होगा तो सीपाही चला जाते तो घर घर पूछा है कि के तार करी से के तार करी से कि तो यह ने चीज़ वह का कि बठी अन्जन बोले लॉंडवन के तार करी से के यह आसपास में जा करके फिश धंकी देवे तो जा करके घर तो और जोर बजावे बढ़े बेल के बेल के अपरम उसा के बस आप पूछ पीट तार कर दिया और लगा गरिया भईया बिर्फरों को तब लक्षी पाए फिर पहुचा फिर पहुचा भईया जब पोलीश आखेंटन ये सब सुनिस के कितना जोर से मुजिक बचता भईया पररंग पररंग ब्रसलियान से मुजिक तो जाने की बेट डांसरस कैसे नाशती मौशी मुझा प्रेट शेब नाशने लगती है वई सा मुजिक पर अनेक अनेक मुजिक भईया बाशी पाहिए ये जतना इंस्टलासी था मुजिक के सब बसलाख में ले लिया है बसलाख में ले लिया भईया अब हम का बताई चुहें तो आगे तरातरा के सनेशा तरातरा के खवर है अकबार के अंदर में ना हम लोग को कहीं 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 काम है कि आप ये अकबार के सनेश जो है आप तक पहुचाने के लिए आप तक पहुचा दिया जाते हैं ना काकी ना अब वही तो हमारा काम है अब ये बात ऐसे हैं आज हम अगबार के टाइमस आफ सिरी नाम के ख़बरों में एक ख़बर दिपरने जा रहा हूँ बेखम हे नुवी सब इंदरा वती पीर खान सुमेर सुकरवार को गेश का प्रेशिदेंट सिरी चंदी का पसास संतो की उनको देकुरेर की गई है तो खरोट मेस्टर इंदर एर और फान दर पालम क्योंकि फैफंटने नुवी फैमर को कोई कारण बस ये वहां ग्रूप के बीच में इनको होना चाहिए था तो ना जा सकी इसी कारण से ये देकुराथी प्रेशिदेंट खुज जा करके यानि की है आप ते जानते हैं बेखम एल्वीस इंदरावती पीर खान सुमेज इसे अकबार ने सिक्र की है ये रेडियो का काम अकबारों के काम इन तमाम चीज़ों में पोरा अंदर्स्ट्रेइनिंग किया मदद किया इसी कारण से ये दूसरा बार है इनको देकुरे किया गी है प्रेशिद्या जरूनाप फेनिच्छान पहले एक मरतलबा कर चुकी थी रेडिक्वेश इस शुशाल खबीद पर यानि मस्जीद और जमाद के कामों में मैं दूसरी नाम से इसलामी स्वरी लखें जहां पर उनका खावीद मरहूम साहिब रशीद पिर खान 27 साल सदर था तो इन्हें जन्ता की ओर से रापार के समीश्वने वालों के तरफ से परदेश वालों के तरफ से बेखम हिल्विस इंद्रावती पीर खान सुमेर को मुबारक बाद पेश की जा रही है इस दे कुराची के मौके पर तरफ मेशर इन दे एर और दे पर दे पालम परिट पीर खान की मा है बहुत परिट को भी मुबारक बाद लों देर है भाया जे सुरी नाम के हरेक लोग जन्ता रुत अपूरा और निकेवी का बोट ये रोग दिया गया है दिशेश कमिसार जोस्ता लेवीस फार है बस्तीर रेसोर्ट का बालेबो दरशोफदन एन है ख्विक रिस्पॉंस टीम फार है बस्तीर रेसोर्ट के द्वारा ये जो जन्ता को ले जाते थे पहुचाते थे इसको रोग दिया गया है कोफित नीजशंतीन के कारण से बस्तीर फैल रहा है फैल रहा इसके कारण से अब पूरे में पता चला कि वहाँ भी ये बस्तीर ज्यादा है इसे मौके पर रुत आप पूरा निकेई अज़ फार्थ कहाँ हम अपने जन्ताओं के लिए सनेसा और भेजने के लिए जा रहा हूँ भाईजी अब बात ये का कि ब्रिल्स्वेट के उपर लोग ने कटास की है उनकी बेटी के नाम लेकर के कि उनका बेटी के पूरा ऑन दे स्टेज ने सरकार देता है तो ये तो वो तो ब्रिल्स्वेट क्या कह रहा है इसके बारे में हैट इस अनकेंट फिसर प्रेशिडेंट एंड सेइमा खनीतन फान दे प्रिफिलेश्यस दी हार फादर खनीत बात खतम तब इतना लोग बार बार भाईया क्रिटिक क्रिटिक कटास तो रहानी ब्रेश्वेट खराब है इसके जाने उनका जो पाक पहिंता है जबजस्ट पाक भाईया बारी जबजस्ट पाक उनका भाई और वो फिसर प्रेशिडेंट के नाम अपने पाक के द्वारा भी उचा रखा और ये बात कहा भाईय जे सुने लो भाईया कात दो बना कुटा-पूटा बात करते हैं हमाई बिटिया जो प्रिफिलेश्ट बाप उनका पेई-पेई के दर्या से दिया जाता उनका बिटिया को मिल सकता है और मिल रहा है पर सबके मुगल बंद है सबके मुगल बंद काके अच्छा तो वो था ब्रिफिलेश्ट के मामला उनके बिटिया के मामला रजेंगर खारगी ये बैदक हो चुका है अलस आमसादेर इन देजलान रजेंगर खारगी सो मुगल को प्रिशिदेंट चंदरी का पसासन तो कि उन्हें बैदक किया है और सुरिनाम से अमसादेर इन देजलान तीन साल तक सुरिनाम का अमसादेर वहां नहीं था ने देजलान पे और सुरिनाम के अंदर भी खालान के अब आप जानते हैं भाई जी कार्गी जी को पना नचुनालिट जो ने देजलान से नचुनालिट उन्हें सरकार को देखर के और सुरिनाम से नचुनालिट शुकार करने करी यह बाच प्रिशिदें संदों की ने कहा प्रेमीरी मारक रृत्र यह फैसला भी ऐसे लिया है और इसे तो जानते की खारगी आपने रहे करके हरेक समय रइपुर्ताश भेजएगा शुरिनाम में वहां का रेलाइची के बारे में अल्हुलांट शुरिनाम के रेलाइची वहां के इंसान के बारे में वहाँ के इंसान जो सुरी नामे आना चाहते हैं जो लोग बिस्टस करना चाहते हैं जो लोग यहाँ पैसा ले करके रुषगार करना चाहते हैं इन तमाम चीजों के लिए रजेंदर खार्गिया मसदर सुरी नाम का प्रसिदंट चंद्री का पसाथ संतोखी को ये सनेशा भीशते रहेगा हम आगे उन लोग के लिए बात करने जा रहा हूँ जिनों बाजो कार्टन बगारा सरकार के लिए इसे जी लोग को मिला है देखे बाजो कार्टन सब फरलेंग हो चुका है आपको खली इंतिसार करना होगा क्योंकि बाजो कार्टन जब फरलेंग है कट लग कट जब लग सरकार आपको रोकेगा नहीं तो समझ जाओ तुम्हें दोड़ने के बात नहीं है तुम्हारा कार्टन फरलेंग हो चुका है पर हमारी बोजो में बपार जापो लोग घुश करके मोशी लग दौन के समय लग दौन के समय तोर फर करने बाप तोर फर वहां के बोक्स फान है कामरा सिस्टेम और एक सरका एक ओतो अउटो फान अन बवाकर ये फ्लिक्ट आउटो इसको ले करके भगा है समान चोरी करके एक बवाकर को बान करके बड़ी पिचाई पिचले ये लोग बाप उनका सर फुट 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 गया है ये बात कहता है आलतन बैरख जो दी रटेंड का दी रेक्टर है जो फ्लिक्ट आउटो इस अफ़बरंट दो पुलीची इस आखत्रोफन कुछ नगट पैसा राद दो हजार 120 एरो और दो लेप्टॉप्स लेकर के डाको ने भाग गया है बीर अटेंड में जाकर के डाको ने चोड़ी की है प्यारे जनता देश के लोग अब प्रेशिदेंट चंद्री का पसाथ संतोखी ने खाए कि यह साल तो भीट जा रहा है यह जा रहा है एक दू रूज है गये 2021 में बहुत से काम करना भाईया बहुत से काम होने को जा रहा है देश में इन्फरेस्टेजर स्को लाना है देश में एक्सपॉर्ट के बारे बाचित हो रहा है देश में बलस्ते के बारे सोचा जाता है देश में डॉलर्स के बारे बाचित किया जाते हैं वो कैसे आएगा और सरकार के कैसे ये इस पर काम भी करना परेगा ना तो ये यानि कि डॉलर्स के बाच जो है अब देखें बताया है प्रीसिजन कि लोग समान को बस्टल करता है लेकिन पता नहीं है कि कई दॉलर्स ये लोग ने इस्तमाल करता है और वो दॉलर वापस आता नहीं यहां सिर्विनाम में उस्तमाल बेज करके और फील शिर्विनाम के पईशा फिर दॉलर बाहर भेज देता है लोग ने इसे कारण से डाला न रहेगे सरनाम में ये पर सरकार काम करेगा एक कनून बनेगा कि सब लोग के फरफ्लेट होगा कुछ डाला तुरुआने के लिए संत्राल बांक में हम लोग मारलोन ओशली को मुबारख बात देते हैं जो शुरी नाम से वातले मास्वपे ये छे महिना तक ये अपना काम और कर सकेगा मारलोन बड़ी अच्छा काम किया है एक फंटस्टीस वेरिक पर रेख और ये एक तक्नुकराथ जो जाने है किस सरीका से काम होना चाहिए बस सरकार कहा कि सैसमांजन ये प्रोएक्ट और ख़तम करने के लिए इन्हें पूरा मौका दिया गया है मुबारखोग मिदल बार जौल मर वईन यनिवारी को सुरुवात होगा या फिज़िवारी लेकि start सेइकर है ये पर्श कोंफरेंसी में फीसर प्रेशिध देंट्रोणी ब्रिंस्वेग ने कहा कि एक मिदल बार जौल मर वैन में बनेगा अगर यनिवारी में सुरू नहीं ह देखो भाई जी अब हम कुछ बोलना नहीं चाहेंगे यह तो आप समझ गे है चलेएंगे भाई जी जेखो जब बार बार लोग अकबार पढ़ते है जब लोग बार अकबार को पढ़ते हैं अकबार के खबर पहुंचाते हैं जन्ता करना, जिससे हम लोग करते हैं, तो जन्ता को उस पर अमल भी करना चाहिए, हम बात करने जा रहा हूं, कि जिससा संत्राल अमारट कुछ जिनों से बंद है, कि तरकारी और फल बजार के बाहर बिखता है, ऐसे करके बहुत जगे अग्दाम पर जहा लोग टेंकी रखा है, मखें तक कनार वेख और कितने जगहां, लोग सौधा जाकरे के खरीचते हैं तरकारी बजार थुरण गिन के लिए बंद है, जिससे सरकार के कंतोर, ज्यादा कंतोर बेद बंद है, जहां जरूरी है, वहां कुछ-कुछ लोग हैं काम करने के लिए, लेकिन भाई जी, बजार बंद हैं लेकिन दरकारी खरीचने के लिए, जाम के बगल में जतना तेंटी बगैरा, वहां जाकर के अपना सौधा आप खरीच सकते हैं, यह सब बात जरूरी है आपको जानने के लिए, हम आगे चल के बताना चाहूँगा आप लोग को भाईया जे कि जो एक सभा लगने वाला था नश्राशंबली में वो सभा कोई कारण बस रोक दिया गया है जो सभा पर्लमेंट में शुरू होने वाला था वो सभा कोई कारण बस अब रोक दी गई है नश्राशंबली बहुत रहा कि सभा जिसमें बखरोते के बारे में भी सिकिर हुआ तो या निवारी से अब शुरू होगा ऐसे कोप का चहरी भाईजी मलादेश का प्रेसिदेंट होफ का बनुम हो चुका रख्टर्श बनुम हो चुका और कितने मुकदमा अभी तक सरकार फैसला न ले पाया है यहने की उमभा मिनिस्टेरी उमभा मिनिस्टेरी को कम से कम फैसला लेना चाहिए चितना मुकदमा रुका है छोटा मुकदमा बड़ा मुकदमा गिल्म और हुद्रात के मुकदमा इन तमाम मुकदमा में फैसला सरकार को लेना चाहिए अगर सरकार न लेगा तो लोग अभी सोचते हैं कि बड़े आदमी का मुकदमा रह रहे के ताल दिया जाता है यह बहुत सोचने के बाद हो जाता है एक दो साल के लड़ता एस्ट फिर वेरक्स लाखताफर हो चुका है एल्री कोट्स बरांट वेर फोर लेक्टर यह बात अगबारों तक पहुंचाया है खेस्ट रहे एस्ट स्लाख वाफर इज़े स्पुत आईशन दे लोग को लेतर के लोग गया है अब आप जानत है एन फिर तक कौन तीनर आया है चालिस चालिस फुत का है और यह इन यानिवारी तक मौका है धम धमा का धम धमा का धम धमा का करने के लिए अगर त्वे यानिवारी को भी आतिस बादी आप सुनेंगे तो आपको शिपाही को तार करना पड़ेगा क्योंकि सिपाही भाईजे लोगों को डाल लग वाएगा इतना बात तो याद रखिये स्पेल तु स्टेलन फोर्ष खोलन देस्ट्रेश कमिसारस शरीन बंसी दुरगा सरमक्का के दंदेडा को स्पेल तु स्टेलन ओ एस कलकुता एन OS-Kalkuten 2 Resort Kalकутa में स्टपनाजी De speeltoestellen in donatie, gemeenschapkilië, van Sarmaka, door de stichting Srenang Borukedwara. De speeltoestellen, je opgeknapt en geschilderd door de arbeiders van civiel technische dienst van het commissariaat. De speeltoestellen, van de speeltoestellen zijn bijzonder blij en verdanken, de donatair. अब leerlingen, भाई, इस पर आप kheel सकते हैं, दीन बिटाते हैं, यह बहुत जरूरी है, कि ऐसे हुआ है. ओम एक दो नाटसी की है, नामस, नेजलन के परिवार के अलंग से. तो जाने है कि, हर एक साल, लेफिस मेजलन पकेटन, के इंखरीच्छप, और फूदिंग, यह ज़्यादा इंस्टाले में जाकर के दान करता है. 20 december, 277, गुदर में, देंखरीच्प, तो में लेजेश्फप से रे घंखरीच्प्यद्शबू है, ngَّバी बूम, के लिदे।, रे लेफप्यद्फपूद्वच्प, जैंखरीच्प, के देंखरीच्प, या क्यातिंग एंख्यादूद्प, तो छेंखरीच' Voornamelijk in Boksel, Domburg, Ornamibo, Dijveld, Jebatrake, he De pakketten bestaan uit een hoort, chap, hark, veil, slijfsteen, handschoenen, kruiwagen, schop, schoffel, laarzen, groentezaden kruipies and planches, dit is kuch is, jatne saman het, bhaiya, kheti varen kanneke vrije hunnhoekom daan diya gaya hai, toh, jee mujhe pata chala, aaj akbar ki dvara, bhai jay, dekhe, behu se baat raha, lekin, haem mujhe pata hai ki, aap ne, jee, rantri ko, harla gandana, sunna chate hoonge, aap ne, shanti roope me bait karke, pujha pat karna chate hai, dhua karna chate hai, joh aap ko karna chate hai, joh aap ko karna chate hai, dhekhe, bhai jay, dunia bhar me, jee, musibat, suru ho gaya hai, hem baat kerne jata hoon, kofit nai khantin ke baare me, ee, baris khatam ho raha Draghi, twenty-two, and eight, twenty-two dontak me bhi, haem lhog us ke baare me baat karte rehenge, lekin, suru karen ko dunia ke jitnye loog hai, bade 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 widwan loog joh hai, chalak chalak loog joh hai, naa, aur, Kaabolay ki, sabi maan loo jitnye hai, sab ko aana chahi yi eek jada hai, aaf, aaf, o, pooja pat karke, yore maamula ko dure karheen, वन्हा हम लोग इसको रोके गए नहीं, तो दुनिया भी खतम हो जाएगा, दुनिया हमेशा के लिए, यानु जहन्नम में चला जाएगा, इसलिए हम लोग को परात्ना करना चाहिए, जुआ करना चाहिए, और अपना गलतियों को हम लोग माफी मांगी परहू से, क्योंकि आज हम लोग के गल्तिये से ये सब चीज उठा दुनिया में जब हम गल्तिय न किया होते तो ये सब नहीं होता तो आप लोग माफी मांगो आप लोग तौवा करो तौवा हाँ तौवा करो माफी मांगो प्राचना करो दुआ करो हाथ उठा करके ताकि प्रभू तुम्हें माफ करे हम लोग के माफ करे और दुनिया को आगे ले जाने के लिए बचाने के लिए हम लोग को फिर दुबारा मौका दे कोनिंस्त्राग नमर उनासी से विध्वादोरी जालिम सिंग रूपराम सुख के साथ सूचना देती है सुख देजेंबर के पचीस तारिख को सैटालिस साओ के उमर में विध्वादोरी जालिम सिंग रूपराम के भतीच अनुराधा जालिम सिंग का भाई स्वर्गे सिव संकर सिंग जालिम सिंग का भतीज क्वातावेख नमर 170 के रहने बले स्रीमान जय कुमार फतीगन की मृत्यू हुई है इन्हें लोग जोई के नाम से जादा जमते थे अर्थी एतवार या निवारी के तीन तारीख देखने का मौका सुभदस से दिन में बारा बजे तब निवास्थान पे दिन में बारा बजे निवास्थान क्वातावेख 170 से उठाई जाएगी दो बजे वेखनार से पर दाख करिया की जाएगी तमाम परिवार जान पहिचान वलू हर एक को खबर दी जाती है कुवातावेख नमर 170 से स्रीमती शालीनी फतीगन गोपाव सुख के साथ ये सूचना दे रही है कि सुख देजम्बर के 25 तारीख को 47 के उमर में स्रीमती शालीनी फतीगन गोपाव का पती कैलाश, विजाया, जायेश और दानेश का पीता कुवातावेख नमर 170 के रहने वल्ले स्रीमान जयकुमार फतीगन की मृत्यू हुई है इन्हें लोग जोई के नाम से ज़्यादा जमते थे अर्थी एतवारिया निवारी के तीन तारीख देखने का मौका सुभदस से दिन में बारा बजे तक निवास्थान पर दिन में बारा बजे निवास्थान कुवाता वेख नमर 170 से उठाई जाएगी दो बजे वेख नर्जी पर दाख क्रिया के जाएगी तमाम परिवार जान पहिचान वालो हरेक को खबर दी जाती है मेस्तरात नमर 10 से मालिक क्रेस रुतिशोप का स्रीमान कृष्णा दथ फतीगन सुख के साथ यह सूचना दे रहे है के सुख देजमर के पचिस तारिह को से तालिस साथ के उमर मे मालिक क्रेस रुतिशोप का स्रीमान कृष्णा दथ फतीगन का बेता अनत फतीगन दियाना जुलुमसिंग फतीगन का भाई रायन जुलुमसिंग का सार रक्षती और विदूर जुलुम सिंग का मामा, स्रीमती शालीनी फतीगन गुपाव का पती, कैलाश, विजाया, जायेश और दानेश का पिता, स्वर्ग्या के सर्वती फतीगन रूपराम का बेटा. क्वातावेख नमर 170 के रहने वले, स्रीमान जय कुमार फतीगन की मृत्यू हुई है, इन्हे लोग जॉई के नाम से जादा जांते थे, एतवारिया निवारी के तीन तारीखर थी, सुबह दस से दिन में बारा बजे तक देखने का मौका निवास्थान पे, बारा बजे निवास्थान क्वातावेख 170 से उठाई जाएगी, दिन में दो बजे वेखनार से पर दाख क्रिया के जाएगी, तमाम परिवार जान पहिचान वालो को खबर दी जाती हुई. स्वर्तन होफन ब्रिख्स्तरात नमर 173 से स्रीमान की सोर रूप राम सोख के साथ सूचना देते हुई. सुक देजमबर के पचीस तारिख को सै तालिस साओ के उमर में, स्रीमान की सोर रूप राम, स्रीमती बेया रूप राम बदरी के भाईने, दैनी और श्वेता का भाई, स्वर्गे कलब देव रूप राम, स्वर्गे अतारावती रूप राम रामदास के नाती, क्वातावे नमर 170 के रहने बले स्रीमान जय कुमार फतीगन की मृत्यू हुई है। इन्हे लोग जोई के नाम से जादा जमते थे। अर्थी यनिवारी के तीन तारीख को सुबह दस से दिन में बारा बजे तक देखने का मौका है निवास्थान पर एतवार यनिवारी के तीन तारीख को बारा बजे निवास्थान को अतावेख 170 से उठाई जाएगी दिन में दो बजे वेख नरसी पर दाख करिया के जाएगी तमां पडिवार हिती प्रेमियो को खबर दी जाती है. WELKOMS Patti. WIĂ IS PATRICIA? Of verborgen gevraagd. Ja, ik denk dat de trafferken ogenomen. Ook Fautja bedankt dat ik in het programma mag zijn. Ja, wIĂ IS PATRICIA? Ja, ze is een jonge vrouw. Niet meer zo jong, maar in de 40. En ze is moeder van 3 prachtige SOMEN. En ik ben in het dagelijkse lieve parlementariër van de Nationale Partij Suriname. En dat is wat ik allemaal doe en nog veel meer hoor, maar that are the main things. Nogal bescheiden, maar onze pati is natuurlijk veel meer dan dat wat ze heeft aangegeven. En ja, ik denk dat ieder dat kan beamen. So, iedereen is nieuwsgierig naar dingen die we niet in het nieuws tegenkomen over Patricia. Een heleboel dingen. Wat heeft Patricia gestudeerd? Ik heb bestuurskunde gedaan aan de Antondekom Universiteit. En daarna heb ik mijn master gedaan in Public Administration Governance bij Luma Po. En recentelijk ben ik gestart met het voorwerk om te beginnen met mijn promotie. Om te promoveren tot dokter. Dus dat is wat ik wil gaan doen. Ik ben al bezig met het verzamelen van informatie. Het gaat over de gedecentraliseerde eenheidsstaat. Eigenlijk komen tot een systeem voor een goed staatsinrichting en regionaal bestuur voor Suriname. En eigenlijk hoop ik dan met het promoveren te gaan richting een andere manier mijn bijdrage te leveren aan de ontwikkeling van Suriname. Voor zo'n drukke mevrouw. Zijn er nog hobby's? Is er nog tijd voor die hobby's? Ja, ik heb hobby's. Ik hou van lezen. Ik vind het wel leuk om te lezen. Omdat eigenlijk lezen geeft mij meer drang om veel meer te weten. Ik vind het ook leuk om naar tv te kijken. Ik ben echt zo like films. Ik ben een junk. Ik ben een filmjunk hoor. Het wandelen vind ik, weet je, als ik een beetje eruit kan gaan. Ik hoop van dansen, weet je. Ik vind het erg dat ik december niets meer ga kunnen doen. Want met die hele COVID-19 situatie ziet onze decembermaand er helemaal anders uit. Maar met de kracht van God voel ik me op 2021. Hopen dat alles weer genormaliseerd is. Dat ik weer kan gaan dansen in december. Want dat zijn leuke dingen die ik graag doe. En voor de rest, ja, goeie van mijn chill momenten. Weet je, mijn momenten waar ik echt met mijn gedachten bezig ben en in de rust. That's it. Welkom terug in de studio van RBN met Patti. Hoe ervaar je het als moeder van drie jongens? Het is een toffe job. Maar laat me er dit van zeggen. Ik doe het ook niet alleen hoor. Want kijk, sommige mensen zullen denken van zo, sis. Misschien is het zo'n powerwoman om het alleen te doen. Nee, ik heb een prachtige moeder die me daarvan nodig ook echt ondersteunt. In de opvoeding van mijn kinderen. En ik heb nog hulp van andere mensen. Ik heb een jonge dame die me ook helpt bij het opvoeden. Weet je, zij is er ook wanneer ik er niet ben. Dus ik doe het helemaal niet alleen. En ik ben vooral mijn moeder dankbaar dat ze echt daar is. Want ik denk dat als ze er niet was, en niet denk. Als ze er niet was, zou ik heel veel niet kunnen doen. Dus als ze niet eens denkt, dat is gewoon een feitelijkheid. En ik ben blij dat ze me die ondersteuning geeft. Echt, ze is er. En wanneer ik haar nodig heb, dan is ze ready. En dat geeft me die ondersteuning om steeds verder te gaan. Om niet op te geven. En natuurlijk moet jongens weten hoe ik ben. Ik ben niet de liefste moeder. Mijn strengheid is er in die opvoeding. En wanneer het moet, laat ik ze ook zien van Hé, stoppen. Niet verder. En dat weten ze. Nou, ik zou zeggen, mama, ik hoop dat u heeft geluisterd. Mama is een superwoman. Welkom terug in de studio van AirBn bij de Hitparade. Heb je ook kwaije streken uitgehaald in je jeugdjaren? Wel, ja. Ik hield van Poptipatto spelen in de vakantie. En een man had duiven. En we vonden het nodig om een paar van die duiven van die man te nemen om duivensoep te maken. En, ehm, ja, het was een lekkere duivensoep en we hadden die veren van die duiven mooi netjes geregeld voor die man. En die man dacht dat een paar van die duiven er nog waren, maar wij hadden ze gegeten. En, ehm, voor de rest, boomklimmen was echt m'n hobby. En ik kan me nog herinneren, ik kwam een keer van de kerk en ik vond het nodig om jamu te gaan plukken. En je weet, jamuflekken gaan niet weg. Dus ik kwam met m'n mooie jurk met de jamus in m'n jurk, kom ik thuis aan. En m'n moeder zegt me, Patricia, wat is dit? En ik zei ervan, ja, ik weet niet waar ik was. Vlacht, alleen was ik in een boom. M'n moeder heeft m'n pak slaag gegeven als pak slaag. En, ehm, ja, dat zijn die dingen die ik allemaal, die we allemaal hebben gedaan, hoor. En soms gewoon, ehm, ja, anderen voor de gek houden met een heleboel gekke dingetjes, weet je. Zeggen van, hé, kom, we gaan dat doen. En wanneer die mensen daar komen, zijn we er niet. En iedereen kijkt uit van, hé, waar is Patricia en haar groep? We zijn er niet. Weet je, en de volgende dag moeten we gaan verklaren. Dus, dat zijn een paar van die dingen. Maar, het waren leuke tijden. Ik herken het. Het waren hele leuke tijden. En, ehm, ik ben ten midden van jongens grootgebracht, weet je. Dus, ik heb broertjes, of jongere broers. Ik ben de oudste. Dus, vlacht, ze brachten me mee in bepaalde dingen. Echt, ehm, denken zoals jongens, weet je, bepaalde dingen doen. Vra boom, klima, was een van die dingen. Van, hé, dat doet de meisje niet. Maar, ik zag het als fan, weet je. En, ehm, popchipattu spelen was ook leuk. Ehm, huisje spelen was echt leuk. Djoel. Weet je, ik heb echt leuke tijden meegemaakt als kind. Echt. Ja. Ik mis het echt bij de jeugd van die geworden. Ja, ja. Maar ik herken een heleboel. Mm-hmm. Welkom terug in de studio van Airbn met Patricia. De ervaringen bij Jeugdjournaal en in de muziekwereld. De muziekwereld. De muziekwereld. De muziekwereld. De muziekwereld. Ja. Ehm, ik was vrij jong. Laten we ook vertellen hoe het allemaal is gegaan. Ik was vijftien jaar toen ik benedigd aan de Miss Teenage Contest. En aan het Miss Teenage Contest deed ik mee en ik kwam toen op de tweede plek en ik was toen ook Miss Joy. Dat is net als Miss Sympathica. Ik werd, ehm, ik kreeg toen de titel van Miss Joy. En van daaruit is gekomen het feit dat ik toen samen met de winnares van Miss Teenage Jane van Akseldongen, begonnen wij onze eerste jongerenorganisatie, Surio. En ik leerde toen, ehm, Melissa Venetiaan kennen, de dochter van de oud-president Venetiaan. En zij heeft me toen ook veel begeleid als tienermeentje. En veel ook geleerd om hoe zaken aan te pakken. En, ehm, met Melissa werken, ehm, kwam ik in contact met oud-president Venetiaan. En waarmee ik ook een hele prachtige band heb, ehm, gecreëerd, heb gemaakt. Weet je, een goeie, ehm, verstandhouding, want ik was nog vrij jong. En, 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 je mocht, je mocht praten bij de president toen. En, ehm, het was de eerste termijn-president. Het waren moeilijke tijden toen. En we mochten toen met de president praten. En van daaruit is ook, ehm, de vraag komen van, om het juistjournaal dan te presenteren. En, ehm, toen begon ik het juistjournaal te doen. En ik liep dan passief mee in de NPS. Want, ehm, Melissa Venetiaan die bracht ons mee. En ze liep ons zien wat de NPS toen was. Met de groep jongeren waarmee we Surio toen hadden opgezet. De Surinaamse jongerenorganisatie. Zo noemden we het. En, ehm, van daaruit kwam mijn presentatie bij het juistjournaal via het onderdirectoraat juistzaken. En, ehm, na, ehm, mijn presentatie van juistjournaal werd me toen gevraagd, ehm, bij STVS om een great music experience te doen. Ik was toen ampertje zestien. Ik werd bijna zeventien. En dat heb ik vier jaren gedaan. Op mijn twintigste stopte ik. En, ehm, het waren ook hele mooie tijden bij de great music experience. Een heleboel artiesten, internationaal en nationaal, heb ik mogen interviewen. Ik heb, ehm, ik heb, ehm, ik werd uitgeroepen in 1999 tot de populairste tijden. En daar heb ik een programma mogen maken voor het VPRO. Dat is een, ehm, een televisiesender in Nederland. En het programma dat ik heb mogen maken was Waskracht. En, ehm, daar werd ik geïnterviewd. Ik mocht vertellen over hoe het was. Er was een onderzoek gedaan door, ehm, VPRO toen in samenwerking met Veronica. En daar werd ik uit Groenportal de populairste tiener. En dat was een, ehm, hele goede ontwikkeling voor mij. En, ehm, zo is het allemaal begonnen. Want na Great Music Experience heb ik kort ook nog NVD gedaan. En daarna kwam ik te werken bij Buitenlandse Zaken. En toen deed ik daar ook een programma voor Buitenlandse Zaken De Wereld in Perspectief. En, ehm, zo heb ik mezelf opgewerkt. En nu ben ik in het parlement. Dus dat was mijn tweede termijn in DNA. Wauw. Nou, ik zou zeggen, neem hier een voorbeeld aan. Groeien doe je. Langzaam. Ja, precies. Welkom terug in de studio met Patty. Ehm, zijn er nog andere hoogtepunten in je leven? Nou, ehm, laat maar zeggen, als ik kijk naar mijn leven zoals het is gegaan. Dan vind ik het heel mooi, de kinderen. Ik heb drie prachtige zonen op de wereld. En, ehm, ik bid God elke dag voor ze, hoor. Dat ze beschermd worden. En dat het allemaal goed gaat. Ehm, voor mij is het belangrijk waarde, enorme respect. Want daarmee kan je heel veel bereiken. Weet je, je kinderen kunnen de beste diploma's hebben. Maar ze kunnen nergens komen vanwege hun gedrag. Dus ik heb liever dat je goed gedrag hebt. Je weet waar de waarden en normen zijn. Je weet wat respect is en discipline. Daar komt al het andere vanzelf. Dus dat is voor mij belangrijk. Voor de rest, ehm, in de politiek heb ik het met vallen en opstaan gemaakt. Ik moet zeggen, het zijn niet altijd makkelijke tijden. Je krijgt die cotigo's. In die zin van, je krijgt de tegenslagen. Maar, ik ben iemand, je moet uit alles leren. Dit is de wereld. Je kan niet verwachten dat je op pad eentje zal zijn van rozen. Nee. Er zijn altijd dorens. En die dorens maken je sterker. En, ehm, dus ik ga, ehm, vanuit de hoogtepunten komen omdat je daaruit leert. En omdat je daaruit leert, word je sterker en groter. Maar, wat voor mij belangrijk is, is dat je niet moet opgeven. En dat je niet meer moet denken dat, omdat je ouders het niet hebben, dat je het niet kan maken. Want, ik kom uit een een-oudergezin, want ik ben heel kort, leef ik met mijn vader. Maar, vanwege bepaalde ontwikkelingen, ben ik bij mijn moeder gaan wonen. En, ehm, mijn moeder stond er alleen voor. En, ehm, ze was interieurverzorgster. Maar ik heb het gemaakt. Ik heb, ehm, ze heeft altijd met me gesproken. Ze heeft altijd gezegd, Patricia, ik kan je niet veel geven. Maar, ga naar school, studeer, maak wat van je leven. En dat is iets wat ik altijd heb vastgehoord. Alleen door studeren ga ik het maken. Want ik heb geen erfenis. En dat heb ik meegenomen. En vandaag ben ik hier. Nou, een heel eerlijk antwoord. Ik heb eigenlijk niet de indruk, en ik denk velen ook, dat jij tegenslagen in de politiek hebt meegemaakt. Je zal het wel weten, maar voor de buitenwereld ben je altijd gewoon florerende politicus, politica. Maar zijn er ook andere dieptepunten in je leven? Behalve natuurlijk die politieke tegenslagen. Nou, kijk die tegenslagen zie ik niet als iets van, het is een dieptepunt. Het is een les die je leert. En kijk dieptepunt is, je gaat bijvoorbeeld in mijn relatie, weet je. Je hebt relaties gehad waarvan je niet van dingen zijn gegaan zoals je dat wilde, wilde hebben. Dingen gaan een heleboel anders. Maar je zou het wel anders willen. Maar ik zeg, ik heb ook daaruit geleerd. Toch? Ik heb ook geleerd van, hé Patricia, dit is niet wat je moet hebben. Weet je? En ga door, laat los. En dat heb ik ook gedaan. En ik heb geen ruzie met de vader van mijn zonen. Ik heb geen ruzie met ze. Maar belangrijk is, je hebt dingen meegemaakt. Maar je hebt ook daaruit geleerd. Je bent sterker geworden. En je hebt je uit zo'n dieptepunt kunnen opwerken naar sterker. Dus ik heb eruit geleerd. En voor Patti de volgende vraag. Uhm, daar ben toverstok. Je zou terug kunnen gaan naar het verleden. In de tijdmachine. Wat zou je veranderen? Welke gebeurtenis of handeling? Dus uhm, weet je wat ik heb geleerd? Je moet tevreden zijn met hoe het leven is gegaan. Alles gebeurt omdat het moet gebeuren. En zo kijk ik ook, zo kijk ik naar mijn leven. Dus als die vraag mij wordt gesteld. Wat zou ik opnieuw willen beleveren? Dan zeg ik niks. Omdat alles moest gaan zoals het moest gaan. Anders was het niet jouw leven. Dan was het iemand anders zijn leven. En natuurlijk neem je besluiten waarvan je denkt van hé, dit moest het niet zijn. Maar je neemt nooit zomaar een besluit op basis van gewoon een het komt uit de lucht vallen. Er zijn zaken die je brengen tot dat besluit. Omdat je soms ook eruit moet leren. En dat is voor mij iets dat ik altijd meeneem. Uit elke besluit dat ik neem leer ik. En dan zal het zijn positief. Zelfs negatief zijn. Klappen. Want elke dag ga je voor zaken en je weet van hé. Als je samen doet je fout. Waarom doe ik het? Mo kies mee klap. En je kiest niet klap. Maar dan leer je eruit. En dat is nou dat mooie van het leven. En dat is nou een toverstok die je krijgt. Om eruit te leren. Want dan ga je je toverstok nemen. Om het anders te doen. Dus zo kijk ik naar het leven. Heb je een rotie leren maken? Ah ja. Je maakt zelf roties? Nou nee ik maak mezelf roties. Ik kan het maar niet dat ik een rotie expert ben. In de zin van weet je. Je gaat maar echt zien. Achter die chula en alle soort dingen doen. Nee nee nee. Als het moet. Dan zal het wel kunnen. Maar sowieso heb ik het geleerd. Maar jullie hebben wel een goede verstandhouding. Ah ja. Als je bedoelt met meneer Sami Durga. Dan zeg ik ja. Ja. We hebben een pracht van een zoon. Hij is nu twintig. Recentelijk is hij precies twintig geworden. En ja. We hebben onze zaken meegemaakt in het verleden. Maar we hebben ook hele mooie momenten gehad. En we zijn beide daaruit sterker geworden en wijzer. En wat belangrijk is, is dat we samen hebben gewerkt aan de opvoeding van onze Saint Pierre. Want dat is hier erg belangrijk. En daar waar hij kon, is hij ingekomen. En daar waar ik erbij moest zijn, dat heb ik ook gedaan. Voor slot van rekening, is er een goede verstandhouding. Want we hebben een zoon die we niet alleen maar moeten opvoeden en vormen. Maar ook verder moeten begeleiden. Voor Patti, de volgende vraag. Patti. Ze zeggen vaak genoeg. Markvrouw. Suurzak. Adibro. Heb je het als negatief ervaren? Nou nee. Helemaal niet. Het heeft een... Kijk uit het begin. En doet het je wel wat. Want je denkt van oké, waarom? Maar op een gegeven ogenblik. Maakt het je sterker. En het heeft voor mij een bepaalde deur open gemaakt. Een deur waarbij mensen die je niet kende, zullen je dan beter leren kennen. Wie is Patricia Adibro? Dus, dat heeft ervoor gemaakt dat ik misschien een andere springplank heb gehad om veel hoger op te komen. Maar, voor mij is het belangrijk dat dit soort dingen erbij horen. Weet je, mensen gaan altijd van die namen verzinnen. Mensen gaan altijd van die dingen. Dus, het is van hoe ga je ermee om? En, ik kan er heel goed mee omgaan. Ik vind dit soort dingen zijn minor things. Ze gebeuren in het leven. Wat je niet moet doen. En dat is altijd wat ik zeg. Je moet mensen geen voeding geven om te zeggen van, je ben zo. Dus, je bent iets slechts. Ik bedoel, viswijf. Mensen Adibro, iedereen wordt een keertje boos. Weet je, een viswijf is iemand die iets verkoopt nog. Vis verkoopt ofzo. Zuur staat. Ze is een lekkere vrucht. En duur. Nee, ze is duur. Dus, op een of andere manier heb ik zoiets van, stil van het geheel hoor. Patricia gaat gewoon door. En ze is keep smiling. Weet je, ze heeft altijd die lach op haar gezegd als het nodig is. En ik zorg ervoor dat ik er ben voor die samenleving. Yes. Dat is Patricia Ednel. Is er een boodschap die je speciaal voor de kijkers van RBN hebt? Belangrijk is er is genoeg negativiteit in deze wereld. Zorg ervoor dat je altijd een positief lichtje hebt. Die positiviteit brengt veel meer tot uiting als het gaat om wat je kan als mens. Wat je kan verzetten naar beter. En natuurlijk ieder mens heeft zijn eigen leven. En in deze tijd in Suriname waar het zeer moeilijk is. Mensen moeten heel goed nadenken hoe ze uitkomen. Veel stress, veel problemen. Is het juist belangrijk dat we die positiviteit blijven uitstralen. Dus wees positief. Ja. Want dat is op dit moment en ik denk voor de toekomst het allerbelangrijkste. Want negativiteit is vlak om de hoek. Dus be positiv. Nou, dankjewel Patty voor het hebben willen delen van zoveel details uit jouw leven met ons. En voor het hebben willen komen naar hier. Ik weet zeker dat jullie hebben genoten van Patricia Edna in de hitparade van RBN. U bent afgestemd op Rapa's broadcasting netwerk kanaal 5.1. De cameraman is Sager. Wat een woord van dank aan onze geweldige adverteerders. Mijn naam is Vosja Edna. De volgende keer. Het dragen van een mondneuskapje lijkt nog steeds een niet te overbruggen probleem te zijn voor bepaalde mensen. Een van de groepen in de samenleving die daar dagelijks mee geconfronteerd wordt zijn winkeliers en eigenaren van supermarkten. Er blijken onverantwoordelijke burgers te zijn die nog steeds moeite hebben om een mondneuskapje te dragen of er simpelweg geen boelschap of wel lak aan hebben. Die burgers stappen dan ook, zonder na te denken, winkels en supermarkten binnen zonder zo'n beschermend middeltje te dragen tot woede van de eigenaren van die zaken. Veel van de winkels en supermarkten hebben duidelijk aangegeven dat het dragen van een mondneuskapje verplicht is en desondanks lopen die onverantwoordelijken de supermarkten en winkels binnen alsof COVID-19 niet bestaat. De econoom Winston Ramotar Singh noemt in een interview met Radio Tamara een eventuele afwachtende houding van de regering op betere tijden door recent gevonden olievoorraden geen goede zaak. Want het duurt nog vier jaren volgens technische berekeningen voordat dit rendement zal opleveren. Ook de financiële situatie is nog steeds zwaar en incidentele bonussen ontoereiken voor structurele verlichting. Er moet wat gebeuren, vertelt Ramotar Singh. Maatregelen leveren doorgangs niet direct resultaat op. De effecten kunnen jaren op zich laten wachten. Niet onbelangrijk als politici ook kijken naar stemgedrag bij verkiezingen. Het parlement moet in een crisis situatie altijd bijeen kunnen komen. Dit zegt VHP-parlementariër Mahinder Yogi aan Dagblad Suriname. De Nationale Assemblée zou gisteren bijeenkomen om een drietal belastingswetten die gewijzigd moeten worden te behandelen. Het gaat om de wijziging van de omzetbelasting, de loonbelasting en de inkomstenbelasting. De solidariteitsheffing zou met de wijziging van deze wetten per 1 januari 2021 worden ingevoerd. Vanwege de stijgende trend van het aantal COVID-19 besmettingen zijn op advies van het Outbreak Management Team de huishoudelijke en openbare vergaderingen afgelast. Yogi zegt het hiermee echter niet eens te zijn omdat het parlement in een eerdere piekperiode van COVID-19 normaal heeft vergaderd met inachtneming van alle COVID-19 voorschriften. Het Assemblée Let Shambinda heeft zijn bedenkingen over de financiële doorbraak in februari. President Jean Santoké deelde onlangs mee dat hij over een maand een financiële doorbraak verwacht, waarbij april zich zal kenmerken door de stabiliteitsfase. De president heeft in dat kader valutamaatregelen klaar liggen, zoals de maatregel dat exporteurs 30% van hun opbrengst in valuta bij de Centrale Bank van Suriname moet inwisselen tegen de nadelige Centrale Bank van Suriname koers. De marakkoers ligt nog altijd hoger dan die van de CBVS. Zo los je het valutaprobleem niet op, zegt Binda desgevraagd aan Dagblad Suriname. Hij stelt dat zo'n valutamaatregel juist Averex zal werken. Jaren terug is dezelfde reeds uitgeprobeerd en heeft het geleid tot een fiasco. Meer aandacht voor jongeren in het binnenland is nodig. Socioloog Fidelia Grant-Gallon zegt uit conflicten met ouderen niet alleen nu, maar door alle tijden al zijn voorgekomen. Zelfs Samson heeft niet naar zijn moeder geluisterd duizenden jaren geleden. Nu in 2020 willen jongeren scoren om populair te zijn, net als Samson en Delilah. Jongeren hoeven echter niet te scoren door zich alleen op negatieve zaken te richten, maar ze kunnen zich ook bezighouden met seniorenburgers en bezig worden in zaken waarin ze zwak zijn. Grant-Gallon ligt toe dat jongeren een beeld moeten hebben wat ze interessant vinden. Waarin wil je scoren? Iets moet je boeien. Ouderen weten nu ook niet goed wat jongeren boeit. En dat luisteraars was het nieuws van het uur. Bedankt voor uw aandacht. Een vliegtuig van Blue Wings is vanochtend woensdag met een harde klap door het landingsgestel gezakt op de eerstrip van het lawagebied te KWM Hakan. Het toestel blokkeert de landingsbaan. Kan 2020 nog meer ellende brengen voor de Waianna? Dit schrijft de stichting Mulukot KWM Hakan op social media. Het herstel van de relatie tussen Suriname en Nederland was dinsdag onderdeel van een gesprek tussen de voorzitter van de Nationale Assemblee, Marinus Bey, en de nieuwe ambassadeur van Suriname in Nederland, Rajinder Kargi. Kargi bracht een beleefdheidsbezoek aan Bey. De Assemblee voorzitter zei tegen de ambassadeur dat hem een toffe jobs te wachten staat om de nationale belangen van het land te behartigen. U heeft de volle ondersteuning van de president en mag zeker ook rekenen op de volle ondersteuning van DNA en de regeringscoalitie. Zowel de Assemblee voorzitter als ambassadeur Kargi is het erover eens dat de stedenband Paramaribo Amsterdam, die in het verleden goede vruchten heeft afgeworpen, weer opgepakt wordt. Na het aantreden van president Boutersen in 2010 werd de stedenband verbroken. In het kader van het verbeteren en versnellen van de dienstverlening met betrekking tot het verlenen van onder andere vergunningen, heeft het ministerie van Openbare Werken ervoor gezorgd dat de status van een vergunningsaanvraag sinds dinsdag online bekeken kan worden via publicworks.gov.sr. Volgens het ministerie moeten burgers en ondernemers vaak lang wachten op goedkeuring van hun vergunningsaanvraag. Het ministerie werkt aan het versnellen van deze processen. Bij OWE kunnen verschillende vergunningen worden aangevraagd. Alle informatie over de vergunningen zal binnenkort op de website van OWE te vinden zijn. Men zal dan kunnen zien welke vergunningen aangevraagd moeten worden en als men een aanvraag heeft gedaan, dan kan men de status ervan online volgen. Aanbestedingen zullen ook op de website geplaatst worden, zodat men kan zien naar welke aannemer een bepaald project is gegaan en voor welk bedrag. Verschillende politieeenheden hebben in het kersweekend van donderdag 24 tot en met zondag 27 december in totaal 411 covid-19 avondklok overtreders, waaronder 71 vrouwen, overgebracht naar de hal op het terrein van de politieacademie. Zo meldt het Korps politie Suriname dinsdag. Het gaat vooral om mensen die huisfeestjes organiseerden en personen die langs de openbare weg genoten van muziek uit hun auto's. Verder werd er ook geconstateerd dat de overtreders de nodige maatregelen, waaronder het dragen van een mondkap, niet in acht namen. De politie blijft een dringend beroep doen op de samenleving om de covid-19 maatregelen in acht te blijven nemen. Het aantal covid-19 besmettingen bedraagt dinsdag 85, terwijl dat zondag 40 was, al dus de dinsdagavond bijgewerkte officiële covid-19 website. Er zijn dinsdag 411 tests uitgevoerd. 91 patiënten zijn genezen verklaard, dat waren er zondag 23. Het totaal aantal actieve gevallen bedraagt nu 363. 839 personen, niet positief getest, bevinden zich nog steeds in quarantaine. Op de intensive care units bedraagt het aantal patiënten 7 en 62 personen worden nog buiten ICU's verpleegd in de ziekenhuizen. 166 positief geteste personen bevinden zich in isolatie. Het totaal aantal positieve besmettingen sinds de aanvang van de covid-pandemie bedraagt 6000. 98. 98. 8. 9. 1. झाल झाल